हेलो ब्यूटीफुल सोल्स मैं आप सबका स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल पे जिसका नाम है Divine soldier. दोस्तों आज का जो मैं वीडियो बना रही हूँ ये Twinflame एनर्जी के ऊपर बना रही हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों का धन्यवाद करना चाहती हूँ जो आप मुझे इतना प्यार दे रहे हो, इतना आशीर्वाद दे रहे हो, मेरे लिए इतनी केयर दिखा रहे हो कि मैम आप ये कीजिए अपनी हेल्थ के लिए, आप अपना ख्याल रखिए। आपका बहुत सारा, ढेर सारा प्यार मिल रहा है मुझे और उसके लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ और अपने डिवाइन से आप लोगों के लिए प्रे करना चाहती हूँ कि डिवाइन आप पर अपनी कृपा दृष्टि हमेशा बना के रखें, आप अपनी जर्नी में पॉजिटिव तरीके से आगे बढ़ें। जिस पर्पस के लिए आप अर्थ पर आए हो उसमें आप अपने काउंटर पार्ट के साथ मिलकर उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दें और हंड्रेड परसेंट देते हुए आप अपनी जर्नी को कंप्लीट करें। Thank you so much, thank you divine ji. And अपनी और अपनी कृपा दृष्टि हमेशा आप हम सब पर बना के रखें और हम सब अपनी जर्नी में पॉजिटिव तरीके से आगे बढ़ें। ठीक है जी, okay ji, thank you, thank you so much, God bless you all. और आगे बढ़ते हैं अपनी Twinflame एनर्जी के ऊपर। और जो सबसे पहला कार्ड डीएफ की, डीएफ एनर्जी की तरफ निकल कर आया है वो the lovers card निकल कर आया है। और जो लवर्स कार्ड है वो इस बात को दर्शाता है कि जो डीएफ अपने आप पर इनर वर्क कर रही हैं, बड़ी शिद्दत से कर रही हैं, अपना हंड्रेड परसेंट दे रही हैं और जिन्होंने अपने आप को डिवाइन को पूरी तरीके से सौंप दिया है कि मेरी लाइफ में कुछ भी हो, चाहे वो अच्छा हो, चाहे वो बुरा हो, चाहे वो दुख हो, चाहे वो सुख हो, मैं हर उस चीज़ को एक्सेप्ट करती हूँ। जो इस तरीके के नज़रिए के साथ अपनी जर्नी में आगे बढ़ रही हैं वो अपने अंदर की जो एनर्जी है डीएफ और डीएम उनको बैलेंस कर रही हैं। <clears throat> वो इस तरीके से चलती हुई अपने अंदर की जो एनर्जी है डीएफ और डीएम उसको बैलेंस कर लेंगी, जिसकी वजह से वो बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस अपने लाइफ में नज़र आएंगी उनको और अपनी जर्नी में भी उनको देखने को मिलेंगी। और इसी पॉजिटिव नज़रिए के साथ जब वो आगे बढ़ती हैं, <clears throat> जब वो इस तरीके से अपनी एनर्जी को बैलेंस करती हुई अपनी जर्नी में आगे बढ़ रही हैं, तो उसका जो इफ़ेक्ट है उनकी डीएम एनर्जी पर, यानी कि उनके काउंटर पार्ट पर भी उनको देखने को मिलेगा और उनके काउंटर पार्ट पर भी इसका इफ़ेक्ट पड़ेगा। क्योंकि जो डीएम की एनर्जी की तरफ से जो कार्ड निकल कर आया है वो तो जस्टिस कार्ड निकल कर आया है। जो जस्टिस कार्ड है वो इलेवन नंबर का कार्ड है और इलेवन नंबर जो होता है वो अवेकनिंग का नंबर होता है। तो मतलब जो मैस्कुलाइन यानी कि जो डीएम एनर्जी अपने आप पर अपनी जर्नी में बढ़ रही है। <clears throat> देखिए दोस्तों, मैं आपको एक बात क्लियर कर देना चाहती हूँ कि जिस तरह से आप जो डीएफ अपने आप पर इनर वर्क कर रही हैं, अपने स्पिरिचुअल पाथ पर चल रही हैं, अपने स्पिरिचुअल पाथ पर चलती हुई अपने सोल ग्रोथ कर रही हैं, तो आपको उसी तरीके की गाइडेंस दी जाती है, आप आपको गाइड किया जाता है, आप उस गाइडेंस को फॉलो करते हैं और अपनी जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, इसी तरीके से जो आपका डीएम है ठीक है, वो भी अपनी अपनी जर्नी में है, यानी आपके साथ की ही जर्नी में है वो भी, लेकिन डिवाइन ने उनको जो कार्य दिया है वो कुछ अलग तरीके से दिया हुआ है। चल वो आपके साथ इसी जर्नी में ही रहे हैं, ठीक है। जिस तरीके से डिवाइन ने उनको कार्य दिया हुआ है वो उसी तरह के कार्य को बड़ी शिद्दत से निभा रहे हैं, उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं और बड़े पॉजिटिव तरीके से अपनी जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं। तो डिवाइन की तरफ से ये जो जस्टिस कार्ड निकल कर आया है, जो उनकी एनर्जी की तरफ से जस्टिस कार्ड निकल कर आया है, तो डिवाइन की तरफ से भी उनको ये गाइडेंस है कि अगर आप भी, यानी कि अगर जो डीएफ हैं उनको अगर गाइड किया जा रहा है, उनको एंजल्स उनको गाइड कर रहे हैं इस जर्नी में आगे बढ़ने के लिए, तो आपके डीएम को भी गाइड किया जा रहा है उनको उसी के तरीके से आगे बढ़ने के लिए। क्योंकि ये जो कार्य है, जो डीएम इस टाइम अपने लाइफ में जो भी कर रहे हैं, तो वो अपने आप से कुछ भी नहीं कर रहे हैं, वो भी डिवाइन गाइडेड जर्नी में ही चल रहे हैं, उनको भी डिवाइन ही गाइड कर रहे हैं कि आपने अपने कर्मास इस तरह से क्लियर करने हैं, इस बंदे के साथ क्लियर करने हैं, अब आपने इसके साथ क्लियर करने हैं और किस तरीके से करने हैं, उस तरह की उनको गाइडेंस दी जा रही है और वो उस गाइडेंस उस उनको उस तरह से गाइड किया जा रहा है और वो उस तरह की गाइडेंस को फॉलो कर भी रहे हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है, अगर आपको इस जर्नी में बढ़ने के लिए डीएफ या डीएफ को बोल रही हूँ, अगर आपको इस जर्नी में आगे बढ़ने के लिए एक एक रास्ता दिया गया है कि आपने इस स्पिरिचुअल पाथ पर चलते हुए आपने अपनी सोल की ग्रोथ करनी है, आपने अपने इश्यूज क्लियर करने हैं, आपने इन सब जर्नी में चलने के लिए जिस तरह के आपको गाइडेंस या आपको गाइड जिसके बारे में आपको गाइड किया जा रहा है, आप उस तरह की गाइडेंस को फॉलो करते हुए, गाइड होते हुए आप अपनी जर्नी में आगे बढ़ रही हैं। इसी तरीके से आपके जो डीएम है, जो आपका काउंटर पार्ट है, उनको भी डिवाइन गाइडेंस मिल रही है, वो भी उनको भी गाइड किया जा रहा है अपने कर्म कर्मास को क्लियर करने के लिए, और वो उसमें अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं और अपना बेस्ट दे रहे हैं, जिसकी वजह से डिवाइन की तरफ से उनको ये है कि आप जिस तरीके से दोनों को ही डिवाइन फेमिनाइन और डिवाइन मैस्कुलाइन, आप जिस जिस तरीके से भी अपनी पॉजिटिव नज़रिए के साथ अपनी अपनी जर्नी में आगे बढ़ रहे हो तो आपको जस्टिस मिलेगा। भले ही आपका रास्ता अलग अलग है दोनों का, लेकिन चल आप एक ही जर्नी में रहे हो, ठीक है, तो आपको जस्टिस मिलेगा, क्योंकि ये दोनों दोनों ही एक दूसरे के काउंटर पार्ट हैं, डीएफ और डीएम। तो ये Twinflame एनर्जी निकाली है, तो अगर इन दोनों कार्ड को एक जगह रखते हुए, क्योंकि ये दोनों Twinflame दोनों एक हैं तो एक ही एनर्जी है, तो मैं दोनों कार्डों को अगर मिल, मिलाकर बताऊं तो जो डीएफ अपने आप पर अपने एनर्जी को बैलेंस करती हुई या डीएम अपने एनर्जी में पॉजिटिव अपने जर्नी में आगे बढ़ रहे हैं, तो इन दोनों को अपनी अपनी जर्नी में चलते हुए जस्टिस मिलेगा।
जिस तरीके से आप अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो, जिस तरीके से आप अपने डिवाइन पे ट्रस्ट कर रहे हो, अपने एंजल्स की गाइडेंस को फॉलो कर रहे हो, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आपको हर चीज़ के लिए जस्टिस मिलेगा। अब जो बॉटम ऑफ़ डेक कार्ड निकल कर आया है, वो है द एम्परर कार्ड. जो ये जो एम्परर कार्ड है, ये इस एनर्जी को दर्शाता है कि जो डीएफ और डीएम दोनों ही जिस तरह की जर्नी में भी चल रहे हैं, अपने अपने पाथ पर अपना अपना हंड्रेड परसेंट देते हुए आगे बढ़ रहे हैं, तो उसमें ये दोनों एनर्जीज यानी कि डीएफ और डीएम दोनों ही बोल्ड डिसीजन लेने तक का आ, ये आ, अपनी एनर्जी को इतना यानी कि हाई कर लेंगे दोनों ही कि ये बोल्ड डिसीजन लेने में और उस पर एक्शन करने में भी ये झिझकेंगे नहीं, ये इस तरह की एनर्जी में आ जाएँगे अपने आप पर इनर वर्क करते हुए। तो एम्परर कार्ड इस चीज़ को दर्शाता है। एम्परर कार्ड होता है कि जैसे एक एक ऐसा स्ट्रॉन्ग पर्सन, एक ऐसी स्ट्रॉन्ग एनर्जी जो आ, मतलब जिसको किसी के लिए, यानी कि अगर अपने लिए या अपने किसी काउंटर पार्ट के लिए या अपने किसी फैमिली मेम्बर्स के लिए कुछ भी डिसीजन लेना हो तो उस पर वो एक्शन लेगा। ठीक है, ये इस तरह की एनर्जी है। तो डी एम डी एफ दोनों के लिए ये बहुत अच्छा खूबसूरत एनर्जी निकल कर आई है कि आप अपनी जर्नी में पॉजिटिव तरीके से आगे बढ़ोगे, अपनी एनर्जी को बैलेंस करते हुए, और आपको जस्टिस मिलेगा। ठीक है, तो ये ये जो आपकी एनर्जी थी, और इस पे आज एक मैसेज भी देना चाह रही हूँ आप लोगों को। ये मुझे कल से रिसीव हो रहा था, लेकिन मैं मैंने सोचा था कि मैं आपको आज के वीडियो में ये डिलीवर करूँगी, तो आप इस मैसेज को देखिएगा। ये एक सॉन्ग है, ये बहुत खूबसूरत सॉन्ग है, ये आप लोगों के लिए मैसेज है। आपने इसको ध्यान से सुनना है और समझने की कोशिश करनी है कि देखिए आपकी ये जो जर्नी है ये एक छोटी मोटी जर्नी नहीं है, ये बड़ी ये एक स्पिरिचुअल जर्नी है और आप इसको इंजॉय करते हुए आगे बढ़िए। बिल्कुल केयर मत कीजिए, बिल्कुल परवाह मत कीजिए कि कुछ गलत हो जाएगा, कुछ बुरा हो जाएगा। बिल्कुल भी कुछ गलत नहीं होगा, कुछ बुरा नहीं होगा, क्योंकि ये डिवाइन गाइडेड जर्नी है। आप डिवाइन का कार्य कर रहे हो, जिसमें आपको इस कार्य करने के लिए आपको फुल गाइडेंस दी जा रही है और आपको गाइड किया जा रहा है इस जर्नी में आगे बढ़ने के लिए। तो आपको बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं रहना है, नेगेटिव सोच को ख़त्म करना है और पॉजिटिव नज़रिए को अपनाना है और पॉजिटिव नज़रिए के साथ अपनी जर्नी में आगे बढ़ना है। तो इस सॉन्ग का जो लिंक है वो आप, मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा और अपने नज़रिए को पॉजिटिव तरीके से रखते हुए अपनी जर्नी में आगे बढ़िएगा। ठीक है जी, all the best, God bless you all, God bless you all, take care. Positive रहिए, पॉजिटिव सोचिए अपने बारे में भी और अपनी जर्नी के बारे में भी। ठीक है जी, all the best, God bless you all, take care.